तो Shehzad Poonawala, ये भी उसी कैटेगरी में जिन चीजों का मैं जिक्र कर रही हूं जिस पर Supreme Court ने आज हैमर चलाया, लेकिन इसके अलहदा जो सारी तस्वीरें हैं वो भी उसी कैटेगरी में है कि भाई सत्ता के लिए विधायक तोड़ लिए, एमपी में चले गए, महाराष्ट्र में चले गए, हिमाचल में चले गए, बिहार में चले गए, यूपी में चले गए। तो ये सब क्या अलग कैटेगरी में आता है आपकी नजर में?
शुरुआती 10-15 सेकंड की टिप्पणी कर दूं अगर आपकी अनुमति हो।
कैरी ऑन।
सबसे पहले तो आज जो Supreme Court का ये फैसला आया है जिससे कि पॉलिटिशियंस को एक अलग कैटेगरी में रखा गया था, मतलब कि अगर पॉलिटिशियन अपनी कोई कृत्य या स्पीच के जस्टिफिकेशन में घूस ले ले तो वो एक अलग कैटेगरी होती है। अगर यहाँ पर बैठा हुआ कोई भी व्यक्ति करप्शन करता है, कोई सरकारी मुलाजिम करता है तो वो जेल जाएगा। पर ये लोग अगर पार्लियामेंट में हवाला देते कि मैंने ये vote करने के लिए, ये बोलने के लिए पैसे लिए, घूस ली, तो उनको संरक्षण मिलता था, संवैधानिक संरक्षण। ये खत्म हुआ, समाप्त हुआ। जेएमएम का पुराना केस था जिसके बारे में अभी बता रहे थे सर, उसके बाद सीता सोरेन का केस जिसका आपने जिक्र किया, और इसका हम तहे दिल से स्वागत करते हैं। प्रधानमंत्री जी ने ट्वीट किया है, मुझे नहीं पता और कौन से नेताओं ने, सुकेश जी गाइड करेंगे कि कौन से और नेताओं ने या दलों ने स्वागत किया है खुले मन से, congress का अधिकृत ट्वीट हो या समाजवादी का हो, जिसका भी हो, नहीं हो तो भी कोई समस्या नहीं, प्रधानमंत्री ने किया है। अब मैं आता हूँ मुद्दे पर। मुझे उम्मीद है क्योंकि आपने महाराष्ट्र, बिहार, उत्तर प्रदेश, हिमाचल का जिक्र किया, तो आपका ये स्टैंडर्ड कर्नाटका में नहीं बदला होगा, जहां पर एक विधायक ने क्रॉस vote किया और एक विधायक का vote जिसने BJP को दिया वो जनार्दन रेड्डी था।
अर्श अर्शदीप बैठे, अर्शप्रीत बैठे हैं उसके लिए।
हाँ हाँ, नहीं नहीं, वो तो बोलेंगे ही, वो तो जो उनको बोलना है, ट्रेन किया है वो बोलेंगे। मैं कह रहा हूं कि कर्नाटका में सेकुलर क्रॉस वोटिंग हो जाती है और उत्तर प्रदेश में कम्युनल क्रॉस वोटिंग हो जाती है। ऐसा ना हो, कम से कम मुझे ये लगता है। महाराष्ट्र में 2019 में हमारे साथ उद्धव जी ने बड़ा मोदी जी का पोस्टर लगा के vote लिया था। हॉर्स ट्रेडिंग छोड़िए, स्टेबल ट्रेडिंग हो गई थी यहाँ पे। शिवसेना को यूं उठाया शरद जी और राहुल गांधी ने और ले गए, तो कितना उन्होंने दिया होगा, क्या क्या दिया होगा, हमें क्या पता ना।
आपने क्या दिया शहजाद?
मैं बता रहा हूँ, नहीं मैं बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ ना, मैंने आपसे रिक्वेस्ट किया था कि मुझे बोल लेने दीजिए, फिर आप बोलिए ना, मैं तो आपकी सारी बातें सुनने को बैठा ही हूँ।
ये सवाल भी नहीं, जब मैं शिवसेना, एक सेकंड, मैं सवाल एक नहीं, संजय सेठ का नॉमिनेशन, सवाल ले लीजिए, थोड़ा सा सवाल ले लीजिए।
अरे भाई मैं सारी चीजें बता रहा हूँ मैडम, सारी चीजें बता, सारी चीजें बता रहा हूँ मैं।
संजय सेठ का नॉमिनेशन आखिरी दिन फाइल होता है, विधायकों की संख्या आपके पास है नहीं।
ठीक ठीक है, मैंने नोट कर दिया है, नोटेड है, नोटेड है, दस सेकंड में आ जाओ उस पर।
हाँ
मैं केवल ये कह रहा हूं कि जब हम विश्लेषण करते हैं तो हम हिमाचल को बोलते हैं, उत्तर प्रदेश बोलते हैं, पर कर्नाटका भूल जाते हैं। हम महाराष्ट्र में जो 2020 के बाद हुआ वो देख लेते, 2019 में जो वो नहीं देखते। नीतीश बाबू को हमारे साथ vote मिला था 2020 में, फिर वो वहां गए तो क्या ऑफर किया था? आरजेडी ने चार एमआईएम के विधायक ले लिए, वो क्या दिया था? बीएसपी के छह एमएलए राजस्थान की सरकार को सपोर्ट कर रहे थे गहलोत को, वो उनके साथ चले गए, वो क्या दिया उन्होंने? अगर हमने कुछ दिया तो उन्होंने क्या दिया, वो भी सवाल पूछिए। या वो केवल एडिट करके केवल ये दिखाना, ये मुझे लगता है कि ये समदृष्टि नहीं, परंतु आपने वो सवाल उठा दिया।
शहजाद समदृष्टि में, हालांकि ये डिफेंसिव होना, डिफेंसिव होना is not, नहीं नहीं, एक सेकंड मैं बता देती हूँ आपको, शहजाद एक सेकंड, शहजाद मैंने यूपीए समय के एक सेकंड नहीं एक सेकंड सुन लीजिए, एक शहजाद शहजाद यूपीए के सब यूपीए के समय के सबसे बड़े कैश फॉर vote के मामले का मैं जिक्र करती हूं।
अब मैं आता हूं, अब मैं संजय सेठ, संजय सेठ पे आ रहा हूं। मैं मैं आप मेरे मेरे मेरा मैं Shehzad Poonawala डिफेंसिव नहीं होता, Shehzad Poonawala फ्रंट फुट पे सिक्स मारता है। एनीवे, अब मैं संजय सेठ पे आ रहा हूं, संजय सेठ पे आ रहा हूं। अच्छा चलिए आप बोल दीजिए, फिर संजय सेठ पे आ रहा हूं। अरे पर मैं आपको कह ही नहीं रहा, मैं आप पे तो कह ही नहीं रहा, मैं आपको थोड़ी कह रहा हूं, मैं तो कह रहा हूं कि जो वन आइड एकदम देखते हैं ना सारी चीजें एक आंख खोल के, मैं उनकी दोनों आंखें खोल रहा हूं।
हाँ। हम्म
अब मैं आपके सवाल पे आ रहा हूं। संजय सेठ बहुत महत्वपूर्ण सवाल है।
हम्म
संजय सेठ में हमारे साथ मौर्य जी ने, पूजा पाल जी ने, पूजा पाल उमेश पाल की, राजू पाल की पत्नी, उन्होंने कहा था कि अतीक का साथ मत दो अखिलेश, अगर आप दोगे तो मेरे हाथ बन जाएंगे।
हम्म
उनका बदला लिया गया, उनको न्याय मिला, तो उन्होंने अपनी अंतरात्मा की आवाज सुन के हमें vote दिया।
हम्म हम्म
अगर आपका आरोप है कि पूजा पाल को पैसे दिए गए और पैसों की एवज में गरीब शोषित वंचित समाज से आने वाली महिला ने अपना vote बदला, तो मुझे आप कह दीजिए, आप प्रूफ दे दीजिए, मैं मान लेता हूं। और मैं समझता हूं कि मनोज पांडे, एक सेकंड, मैं मेरी बात छोटा छोटा, अब संजय सेठ का आपने पूछा तो पूरा तो सुनिए ना।
एमपी में क्या हुआ था शहजाद? छोटा छोटा, क्योंकि बहुत सारे और भी लोग हैं मुझे। हाँ। हम्म
मनोज पांडे, यहाँ पे सुकेश जी बैठे, मनोज पांडे चीख चीख कर बोल रहे थे ये स्वामी प्रसाद मौर्य हिंदू देवी देवताओं को गाली देता है, इसको हटाओ।
हम्म
नहीं दिया, उनके चीफ विप थे, उन्होंने अंतरात्मा की आवाज सुनी और कर दिया vote.
नहीं, मनोज पांडे तीस साल पहले, इकतीस साल से समाजवादी पार्टी में है, उनकी अंतरात्मा नहीं, आप आज उनकी अंतरात्मा के बारे में जो बात कह रहे हैं शहजाद, वो जब तिरानवे में जो हुआ तब उनकी अंतरात्मा नहीं जगी।
मैं थोड़ी उनका जवाब देने के लिए बैठा हूं, उन्होंने जो ऑन रिकॉर्ड का है मैं बता रहा हूं। तो मैं बोल रहा हूं कि हाँ बोलो, आप पूरा कर लो फिर मुझे मौका दो। चलिए अच्छी बात है। ये तो सवाल ये भी पूछा जा सकता है कि जिन लोगों ने मायावती जी के खिलाफ हॉस्टल कांड किया उनकी कौन सी आत्मा जाग गई कि 2019 में गठबंधन कर लिया?
हाँ।
जिन लोगों ने डीएमके को राजीव का हत्या रखा उनकी कौन सी अंतरात्मा जाग गई कि उनकी गोद में बैठे आज? जिन्होंने आम आदमी पार्टी ने बच्चों की सौगंध खाते इनसे हाथ नहीं मिलाएंगे और congress ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा ये शराब घोटालेबाज है, आज उनकी कौन सी अंतरात्मा है और पंजाब में लड़ रहे हैं और दिल्ली में गले मिल रहे हैं।
हम्म
गजब है। एनीवे, मैं आपके सवाल पे फिर से आता हूं। मैं ये कहता हूं, आपने राजनीतिक सुचिता की बात की, आज मुझे बताइए आठ समन आते हैं, समन क्वाश नहीं होता, केस क्वाश नहीं होता, संजय सिंह और मनीष सिसोदिया को बेल नहीं मिलती, Supreme Court कहता है 338 करोड़ का इनके एक मनी ट्रेल है और वो कहते हैं हम कट्टर ईमानदार है जी, और congress भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहती है तुम घोटालेबाज हो, पर यह कहते नहीं नहीं हम हम सबसे साफ है, इनके ऊपर भी तो कुछ कहें हम लोग, ये भी कुछ कहना चाहिए हमको।
हम्म हम्म शहजाद, अब अब शहजाद एक सेकंड का पॉज लीजिए। शहजाद अब एक, शहजाद अब एक, अब दो सेकंड, एक सेकंड, दो सेकंड का पॉज लीजिए।
बॉस बॉस जी
आम आदमी पार्टी, समाजवादी पार्टी, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता मेरे साथ बैठे हैं, congress के प्रवक्ता मेरे साथ बैठे हैं, अजीत पवार गुट के प्रवक्ता भी मेरे साथ बैठे हैं, लेकिन मैं BJP के प्रवक्ता से BJP का सवाल पूछ रही हूं कि मध्य प्रदेश में 2020 में जो विधायक 20 22 विधायक छोड़ गए, वो कौन सी अंतरात्मा पर छोड़ गए?
जी बैठे हैं जी, हम्म ठीक है, मैं जवाब देता हूं। जवाब दूं?
हाँ।
तीस सेकंड मिलेगा?
हम्म
थैंक यू.
ज्योतिरादित्य सिंधिया ने जब बगावत की, उससे छह महीने पहले से वो बोल रहे थे कि हमने जो वादे किए वो पूरे नहीं हो रहे। उनके गुट ने जब तोड़ा और अपनी पार्टी को तोड़ के और बाहर निकले, उन्होंने चुनाव भी लड़ा। मैडम वो सीधा हमारे साथ नहीं आए, चुनाव भी हुआ और उसमें ज्यादातर जीते। अगर ये बिके हुए थे तो मुझे बता दीजिए कि जनता ने तो उनको चुन के वापस भेज दिया।
हम्म
और आज मध्य प्रदेश में जो ये सारा आरोप लगा रहे थे, उसके बाद राजनीतिक पटल पर क्या जवाब मिला?
हम्म।
तो मैं ये कह रहा हूं, और मैं इसके अलावा भी कह रहा हूं, नीतीश बाबू को किसके साथ vote मिला था 2020 में, और 2019 में शिवसेना को किसके साथ vote मिला था?
लेकिन अच्छा एक बात बताइए शहजाद, चले मैं एक मैं एक बयान कोट करती हूँ। बिल्कुल ठीक है, एकदम ठीक है।
नहीं, मध्य प्रदेश का एग्जाम्पल फिर शिवसेना के ऊपर वो भी लागू होगा।
नहीं तो मैं तो कह ही रही हूँ, मैं तो शहजाद ये कह रही हूँ कि हमाम में सब नंगे हैं, मैंने अपनी शुरुआती स्पीच में कहा।
ना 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 ना, आपने हमाम में कर्नाटका भूल गई आप, आप हमाम में कर्नाटका भूल गई।
लेकिन मैं एक बात पूछ रही हूँ आपसे शहजाद। हम्म नहीं मैंने यू
नहीं, मैं इनोसेंटली भूली होंगी। आप हमाम में 2019 में किसको vote मिला था वो भूल गई, ये आप हमाम में भूल गई।
मैं यूपीए के सबसे बड़े कैश फॉर vote का जिक्र करती हूँ, ये आप नजरअंदाज कर देते हैं, लेकिन ये पर्सनली मेरा और आपका मसला नहीं है।
नहीं, चार एमएलए,
मैं तो सीधे सीधे ये पूछ रही हूँ, अटल बिहारी वाजपेयी का बयान कोट करती हूँ, अटल बिहारी वाजपेयी ने क्या कहा?
देखिए मेरे पास भी अधिकार है ना। देखिए एमआईएम के चार विधायक बिहार के आरजेडी में गए ना, तो कैसे गए वो?
शहजाद ठीक है, वो बैठे हैं ना, पूछूँगी भाई,
बीएसपी के छह गए, तो ये जिक्र नहीं हुआ ना आपके ओपनिंग स्टेटमेंट में।
लेकिन ठीक है, ठीक है शहजाद, हाँ हाँ Shehzad एक सेकेंड,
ओपनिंग स्टेटमेंट में आप भूल गई तो मैंने करेक्ट करा दी, कोई समस्या नहीं है इसमें। क्या होता है, कभी कभी slip of tongue, slip of चीजें हो जाती है, कोई समस्या।
मैं बीच में आ जाऊं अगर?
हाँ।